So finally standard 350 2023 variant J series engine के साथ लॉन्च हो चुका है, ये आप देख सकते हो। सो, आगे बात करने से पहले ये आप गाड़ी का टोटली 360 व्यू देखिए कि गाड़ी कैसे दिख रही है। बाकी ये जो कलर है, ये कलर का नाम है स्टैंडर्ड मरून, कंपनी ने जो ये कलर का नाम दिया है। बाकी ये जो कलर है आप सभी को पता होगा कि पहले जो मीटियोर में स्टेलर रेड कलर आया करता था, वही कलर को अभी कंपनी ने न्यू जो स्टैंडर्ड है 350 उसके अंदर दे दिया है, ये आप देख सकते हो। बाकी लुक वाइज बात करें तो आगे से आप देख सकते हो, आपको ऐसा लगेगा कि न्यू REBORN ही है क्लासिक। बाकी इंजन की बात करें तो ये इंजन वही है जो J series classic reborn and Meteor 350 में यूज हुआ है। बाकी पावर भी वही रहने वाला है, 20 एच पी और 27 एन एम का टॉर्क मिलेगा आपको। बाकी लुक की बात करें तो लुक में आप पीछे का फेंडर देख सकते हो, थोड़ा सा कंपनी ने चेंज किया है और जो सारी गार्ड है उसे एज इट इज अभी कंपनी दे रही है, जो ओल्ड स्टैंडर्ड में आया करता था उस हिसाब से। बाकी इसके चेसिस की बारे में अगर बात करें तो इसका जो चेसिस है वो ड्यूल क्रेडल जो क्लासिक REBORN में आता है एज इट इज इसकी वही चेसिस है, चेसिस में कोई चेंजेस नहीं है। साथ ही में ये आप देख सकते हो इसके जो मिरर्स है, जैसे कि लेग गार्ड है और जो इसका सम गार्ड है जो कि क्लासिक में फिट होता है एज इट इज वही है। Customise sump guard, leg guard और मिरर्स जो इसके आते हैं कस्टमाइज, वो आप भी क्लासिक वाला इसमें लगा सकते हो। फ्रंट व्हील टायर साइज की बात करें तो 100 बाई 90 और 19 इंच की इसकी फ्रंट की रिम है। और डिस्क ब्रेक की बात करें तो इसकी जो फ्रंट, फ्रंट डिस्क है वो 300 एम एम की है। बाकी ब्रेक की बात करें तो ब्रेक एज इट इज वही बाइबर कंपनी की यूज हो रही है। और ये आप देख सकते हो जो इसका मीटर है जो क्लासिक में यूज हुआ है digital meter, as it is वही मीटर अभी इसमें हो गया है। बाकी स्विच मॉड्यूल की बात करें जो क्लासिक मीटियोर में यूज होता है एज इट इज वही स्विच मॉड्यूल है इसका, ये आप देख सकते हो। बाकी सीट की बात करें तो सीट एज इट इज जो ओल्ड लुक में आया करती थी वही है, बट इसे थोड़ा ब्रॉड कर दिया गया है पहले के कंपैरिजन में। रियर डिस्क ब्रेक की अगर बात करें तो rear disc brake as it is classic वाला ही पूरा हब इसके अंदर यूज किया है, टू सेवेंटी एम एम का रियर डिस्क ब्रेक है। और रियर व्हील आप देख सकते हो काफी ब्रॉड कर दिया गया है ओल्ड स्टैंडर्ड के कंपैरिजन में। बाकी रियर व्हील, अ, टायर की साइज आप देखोगे वन ट्वेंटी बाई एट्टी और एटीन इंच की इसकी रिम है। ये जो अभी आपने कलर देखा ये है स्टैंडर्ड मरून। बाकी आगे दो हम कलर देखेंगे जो कि है, ये जो राइट साइड में पड़ा है ये है gold black and left hand side जो आप सभी को पता होगा जो कि कलर है जो पहले से आप सभी का फेवरेट स्टैंडर्ड ब्लैक, ये आप देख सकते हो।
बाकी ये कलर की बात करें तो ये कलर में एज इट इज़ कंपनी ने सब चीज़ वही रखी है, बट जो कलर है सिंपल ब्लैक की जगह इसके अंदर स्पार्कलिंग ब्लैक है। अगर सनलाइट होते तो आपको थोड़ा स्पार्कल्स जैसा इसका ब्लैक कलर दिखेगा। साथ ही मैंने जैसा आपको बताया था पूरा क्लासिक का ही इसका जो चेसिस है, आगे का पूरा लुक है, सो इसका जो माउंटिंग है, हैंडल भी एज इट इज़ क्लासिक वाला है। तो आप ये देख सकते हो जो एक्सेसरीज जितनी भी अभी क्लासिक में यूज होती है सेम एक्सेसरीज आप इसमें भी आप लगवा सकते हो। बाकी आप देख सकते हो जो ई ट्वेंटी पेट्रोल वाला, ये गाड़ी में भी इजीली यूज कर सकते हो आप। बाकी आप लोगो की बात करें तो लोगो पहले के कंपैरिजन में काफ़ी प्रीमियम कर दिया है कंपनी ने, ये आप देख सकते हो। और जो नीचे का लोगो था bullet 350 उसे भी काफ़ी चेंज कर दिया कंपनी ने, ये भी काफ़ी प्रीमियम लग रहा है। सो रियर लुक की भी अगर बात करें तो ये आप पीछे से भी देख सकते हो कि इसकी जो टेल लाइट है वो एज इट इज़ जो क्लासिक में है सेम वही टेल लाइट इसके अंदर यूज की गई है। साइड लाइट भी एज इट इज़ जो क्लासिक में सेम वही साइड लाइट यूज की गई है। इतना मेजर चेंजेस होने के बावजूद भी कंपनी ने स्टैंडर्ड का लुक बरकरार रखा हुआ है। बाकी न्यू एक मेजर चेंज की बात करें तो कंपनी एक न्यू कलर के साथ फर्स्ट टाइम स्टैंडर्ड में मैट कलर का ऑप्शन दिया है, ये आप देख सकते हो। जो ये कलर का नाम है इसका ब्लैक गोल्ड दिया हुआ है। गाड़ी फुल्ली मैट ब्लैक है जिसके अंदर ये आप देख सकते हो। इसका जो इंजन है, इसके जो रिम्स है टोटली मैट ब्लैक दिया हुआ है। साथ ही में टैंक पे भी आप देख सकते हो half matte and half glossy black है। और जो लोगो है, लोगो भी काफी बढ़िया है, ब्लैक और गोल्ड का काफी बढ़िया कॉम्बिनेशन दिया हुआ है कंपनी ने। बाकी ये जो टैंक पे स्ट्रिप एज इट इज जो स्टैंडर्ड में आया करती थी वही अभी भी स्ट्रिप कंपनी ने बरकरार रखी हुई है। बाकी आप साइलेंसर है वो सब भी आप देख सकते हो, टोटली कंपनी ने मैट कर दिया है। बाकी बैक रेस्ट आपको पता ही होगा जो क्लासिक में यूज होता है रिबॉर्न में एज इट इज वही इसके अंदर यूज होता है। बाकी इसके साउंड की बात करें तो एज इट इज जो क्लासिक में जो साउंड मिलता है आपको सेम वो का वही रहने वाला है। इसके साउंड में कोई चेंजेस नहीं है, एज इट इज क्लासिक वाला ही साउंड रहेगा।